प्रवाद मत करो बाकी लोग भी अपने कपड़े ला रहे हैं लाने दो लाने दो बुरे घर के कपड़े लाने दो और पडूसने भी पुज़़े उनके कपड़े उनको भी लाने दो ये सश्ता ऑव अच्छा सावण है इसलिए इसलिए अच्छी मज़ूरी करवा रहे हो लेंगा है कि सरकेस के तंबू यह नटवार एक बात बताओ इस गर में कितने परिबार रहते हैं 15 16 परिबार हां तुसको घर के बोलते हैं इसको जिला गोसित को नहीं कर देते हैं काम का नहीं तो तुझे रसी में शुका दूंगा यह कूरता किस राख्षास का है यह कूरता हमारे बड़े साहब का है मतलब इन राख्षासों में से और भी एक बड़ा राख्षास है ए नीची अवाज में बात कर यह लोग तो कुछ भी नहीं है असली साब तो वो है मंगल सिंग चोहान गुजरात गया है आने वाले कि यलो फितनों खाड़ो पुरुवा हालो क्या का लो मैं खाड़ो मैं खाड़ो मैं खोदूंगा लदी थोड़ी बहुत गुजराती मुझे भी आती है नहीं जम्बू मैं जम्बू नहीं थी ऑपड मा भाण मा बाद मैं त मीदीघट सभान मैं मैं पेट साले गड़ा क्या जाजाबी खाम कर क्या खाना हा चॉली की सब्जी है चपाती है और मिठाई में घुगरा है क्या तो चुछ औरी समझ रहा था अब कुछ नहीं हो सकता इस घर का असूल कि एक बार किसे नहीं कर दिया तो तो दुबारा काना कर दिया तो दुबारे उसको खाना नहीं मिल चाहरे यह बगवान क्या जिलुम है सारा मकャम करूं है खाये वह अभो अब कुछ नहीं हो सकता क्या हो सकता है एक बाट सबका खाना हो जाए कुछ खाना बचेगा तुम इमसे कह दूगा वो तुमको बोला लेंगे कुछ करो ना कुछ करो ना जा के कपड़े दो पैंटी किली कर रहा है मेरी पागल हो गया अच्छानक मुझे मेरे मालिक याद आ गया इसलिए होश्को बैठा अबे गोंचू यह तेरा मालिक नहीं है यह बड़े साब की क्लोथी बेंग के कपड़े जरा से भी फड़ गये ना तो बड़े साब तुझे पाड़ डालेंगे हाँ बड़े बड़े लाद कर दो वाद कर दो पाद कर दो दो यह रख पाद कर दो वाद कर दो यह तो अज़ा गया है